Morning students, today I will teach you lesson first of English. Lesson का नेम है आर्यन एंड शिवांश, यानी कि आर्यन और शिवांश। इस लेसन में आपको दो भाइयों के अलग अलग बिहेवियर के बारे में बताया जाएगा, ठीक है? Let's start. Write four words to describe you and your friend each. Four ऐसे वर्ड्स लिखने हैं जो बताएंगे आपके बारे में और आपके फ्रेंड्स के बारे में। जैसे यहाँ पे यू और your friend, यहाँ पे आपने अपने बारे में बताना है और यहाँ पे आपने अपने फ्रेंड के बारे में बताना है। आप जैसे स्मार्ट हो तो आपका आपके फ्रेंड का बिहेवियर कैसा है, इंटेलिजेंट। ब्यूटीफुल हो आप, आपका फ्रेंड प्रिटी है, आप हेल्पफुल हो, आप केयरिंग, आपके फ्रेंड केयरिंग है, और आप टाल हो तो आपका फ्रेंड शॉर्ट है। इसमें अलग-अलग बताया गया है, ठीक है। अब है start lesson. An old man lived in a village with his two sons. एक बूढ़ा आदमी रहता था एक गांव में अपने दो बेटों के साथ। The younger son, यहाँ पे एल्डर की जगह पे यंगर आएगा। आर्यन वाज फुलिश, आर्यन जो छोटा बेटा था वो मूर्ख था। बट the younger son, लेकिन यहाँ पे यंगर की जगह पे एल्डर आएगा। But the elder son Shivansh was clever, जो बड़ा बेटा था शिवांश वो चालाक था। क्लेवर मीन्स होता है चालाक। ये बूढ़ा आदमी है, इसके दो बेटे हैं, ये बड़ा बेटा है शिवांश और ये यंगर सन छोटा बेटा है आर्यन, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है one day the old man fell ill. एक दिन बूढ़ा आदमी बीमार पड़ गया। तो वो क्या कहता है शिवांश को, Shivansh will you look after Aryan after my death. Shivansh क्या तुम आ, मेरे मरने के बाद आर्यन की देखभाल करोगे? तो ये शिवांश है ना, इसको कह रहे। तो और आर्यन को भी कहते हैं बूढ़ा आदमी कि Aryan you should share half of everything you have with Shivansh. Aryan तुम्हें अपनी हर चीज़ शिवांश के साथ शेयर करनी होगी। तो आर्यन कहता है आई प्रॉमिस you dad, मैं इसके लिए वादा करता हूँ। और शिवांश भी कहता है डैडी डोंट वरी, पिताजी चिंता मत करो, I will look after him, मैं इसकी देखभाल करूँगा, ठीक है। आफ्टर ए फ्यू डेज, कुछ दिनों के बाद शिवांश कॉल्ड आर्यन, शिवांश ने आर्यन को बुलाया। Aryan we have a cow and apple tree. Aryan हमारे पास क्या है, एक गाय है और एक सेब का पेड़ है। You can take the lower part of the apple tree and the front part of the cow. तुम, तुम पेड़ का निचला हिस्सा लोगे, ले सकते हो और गाय का अगला और गाय का अगला पार्ट ले सकते हो। आर्यन वाज डिलाइटेड, आर्यन खुश था। डिलाइटेड मीन्स क्या होता है? खुश, ठीक है।